Hello guys, welcome to your channel MBA Wallah. और आज बात होगी CAT 2022 slot 3 की। ये सीरीज जहां पे हम देख रहे हैं कि वो कौन से क्वेश्चन है जिनको हम एक मिनट के अंदर कर सकते हैं, वो कौन से क्वेश्चन है जिनको हमको एग्जाम में टारगेट करना चाहिए। तो 2022 स्लॉट 1 आपने देखा, 2 आपने देखा और आज फिर से हम एक और स्लॉट लेके आए हैं जहां पे हम आइडेंटिफाई करेंगे 22 में से वो 9 सवाल जो कि आसान थे, जिनको अगर आप टैकल करते सही तरीके से तो वो आपसे 10-12 मिनट में ही हो जाते और 27 मार्क्स आपके किटी बैग में ऑलरेडी आ जाते, राइट। तो guys of course you know a lot about me now, right? CAT 99.82 percentile है, IIT Roorkee and your quant mentor in your beautiful channel MBA Wallah. तो CAT 2022 slot 3 trick based questions under 1 minute. Before moving ahead मैं आपको आज बताने वाला हूं कि आज हम इस वीडियो को थोड़ा यूनिक स्टाइल में चलाएंगे। मैं क्वेश्चन लेके आऊंगा, पहले मैं उस क्वेश्चन को फास्ट ट्रिक से क्विकली सॉल्व करूंगा, जैसे अगर वो मेरे एक्चुअल पेपर में आया होता तो मैं उसको कैसे करता, ताकि आपको पता भी चल जाएगा कि वो जो क्वेश्चन है वो एक्चुअली में 15-20 सेकंड में हो सकते हैं। आप फॉलो करने की कोशिश करना क्या वो मेथड आप फॉलो कर पा रहे हो, राइट। अगर आप वो कर पा रहे हो बहुत ही बढ़िया, नहीं कर पा रहे उसके बाद मैं डिटेल्ड सॉल्यूशन भी दे दूंगा उसी क्वेश्चन का, ताकि आपको पता चले कि मेरे माइंड में कौन से स्टेप्स हुए या कैलकुलेशंस हुई, so that you can understand कि अभी और कितना फास्ट आप हो सकते हो, राइट। फिर उसके बाद आपको वो शॉर्टकट भी समझ में आ जाएगा, राइट। तो गाइस गेम स्टार्ट करते हैं, गेट योर वॉचेस रेडी। सबसे पहला क्वेश्चन हम करेंगे x plus one by x, time starts now. अब अगर ये मेरे से पूछता है इसकी मिनिमम, मिनिमम पूछते ही ऐसे सिचुएशन मुझे पता है लगभग आंसर 2 वाला है, x plus one by x वाला फंडा होगा। I can see three minus x नीचे, ऊपर अगर आप देखोगे एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर ही लिखा हुआ है, x square minus six x plus nine एक बचेगा। पार्शियल डिवाइड करते ही ये बन गया एक्स माइनस थ्री, जिसको ऑफकोर्स मैं थ्री माइनस एक्स भी लिख ही सकता हूँ क्योंकि होल स्क्वायर है, राइट। तो I will write it down as three minus x plus one upon three minus x, और इसकी मिनिमम वैल्यू होती है 2। क्वेश्चन खत्म। That fast we can be. अब समझते हैं कि ये हुआ कैसे, राइट। अगर आप भी 2 तक पहुंच गए इसी स्पीड पे बहुत बढ़िया, पर अब समझते हैं कि ये 2 हुआ कैसे। तो गाइस समझो मेरे माइंड में क्या चला। मेरे माइंड में सिंपल सी बात चली कि भाई नीचे थ्री माइनस एक्स है, करेक्ट, ऊपर क्या हो रहा होगा। जैसे ये मिनिमम वर्ड दिखता है ना, मेरे को वो कॉन्सेप्ट चमकने लगता है कि x plus one by x, इसकी मिनिमम वैल्यू जो होती है वो होती है 2, करेक्ट। और ये आपको पता होता है, राइट। अगर आपको ये बात ही नहीं पता है तो अभी हम थोड़ा सा लैक कर रहे हैं, we are not on the right video, ठीक है। ए एम जी एम से भी आती है, राइट, अदरवाइज क्वाड्रेटिक से भी निकाल सकते हो। तो इसकी मिनिमम वैल्यू होती है 2, जहां पे जरूरी नहीं है कि ये एक्स ही हो, ये टी स्क्वायर हो सकता है, वाई क्यूब हो सकता है। यानी बेसिकली सिंपल सी बात है कि something, right, plus one upon something की मिनिमम वैल्यू होती है टू, अगर ये समथिंग पॉजिटिव हो जाए, आपका एक्स पॉजिटिव हो जाए तो। अब मैंने कहा यार ये नीचे थ्री बाई एक्स है, ऊपर ही मेरे को थ्री माइनस एक्स का होल स्क्वायर जैसा लेगा, क्यों? क्योंकि देख रहे हो ये थ्री माइनस एक्स का होल स्क्वायर करूंगा तो टू ए बी वाली टर्म सिक्स एक्स बनाती है। तो मैंने कहा हाँ यार हो तो सकता है। तो जैसे ही थ्री माइनस एक्स का स्क्वायर मैंने ऊपर लिखने की कोशिश करी तो मेरे पास क्या है नाइन, मेरे पास क्या है माइनस का six x, two A B वाली टर्म और प्लस का एक्स स्क्वायर। ये मैंने इसका स्क्वायर जान के लिखा। अब मैंने इसको इसके साथ जब मैच किया तो मेरे पास एक्स स्क्वायर है, माइनस सिक्स एक्स है, बचा हुआ टेन था, मेरे पास नाइन है, तो मैंने कोई बात नहीं प्लस वन कर दो, नाइन प्लस वन टेन हो जाएगा। तो ये दिमाग मेरे, ये स्टेप मेरे दिमाग में हुआ। अब ये बन गया मेरे पास थ्री माइनस एक्स का whole square plus one upon three minus x. मैंने पार्सली डिवाइड किया, जब दिस अपॉन दिस किया तो ये ऐसा हुआ होगा, और प्लस ये one upon three minus x पे ले गया मैं। दिस अपॉन दिस से मेरे पास आ गया थ्री माइनस एक्स और ये आ गया मेरे पास plus one upon three minus x, यानी कि मैं पहुंच गया something plus one upon something. तो ये मैंने डायरेक्ट इतने में किया जो आपको अभी एक्चुअली समझाया। Now this actually became something plus one upon something and where this particular thing, ये जो आपका समथिंग है that is three minus x, ये ग्रेटर देन जीरो ही है। क्यों? क्योंकि एक्स थ्री से छोटा है, यानी ये उधर जाएगा तो थ्री माइनस एक्स क्या आ रहा है ग्रेटर देन जीरो। अब something plus one by something बन गया, जहां ये पॉजिटिव, यानी इसकी मिनिमम वैल्यू जो है वो पक्का आपके पास कितनी आएगी टू। अब ये बात बस पता अगर आपको हो तो आप जितने भी मिनिमम पॉसिबल वैल्यू वाले क्वेश्चन है वहां पे जाके टैकल कर सकते हो। This is the calculation lengthy method, but this goes in my mind when I do the exam, right. अब ये मैं क्यों कर रहा हूँ, ताकि आपको एक्चुअल पता चले कि आप कितना फास्ट हो सकते हो। नहीं तो आप क्या करते हो, आप वीडियो के नीचे लिख देते हो कि सर पाँच मिनट लग गए, क्योंकि मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ तो पाँच मिनट लग गए, राइट। मेरे को यहाँ पे मेरा पर्पस ही नहीं है कि देखो मैंने पंद्रह सेकंड में क्वेश्चन कर दिया, मेरा पर्पस है कि आप सीखो कि पंद्रह सेकंड में हो सकता है, राइट। तो दैट इज इट गाइस, ये आपके मन में इतने में हो जाता है, but you have learned one very important thing, something plus one by something की मिनिमम वैल्यू होगी टू, इसको याद रखना है, right. This is something to be remembered, A N G M से आता है। और याद रखना है कि ये वाली जो वैल्यू है जिसको हम समथिंग बोल रहे हैं, this has to be positive, right. वो अपने आप कैट बना देगा ऐसी हरकतें देके, ठीक। अगले सवाल पे चलते हैं, स्टेयर्स वाले क्वेश्चन है, एस्केलेटर वाले क्वेश्चन, ठीक है। तो वापस कीप योर क्लॉक्स रेडी, फटाफट मैं पहले खुद से करूंगा फिर मैं एक्सप्लेन भी कर दूंगा। तो कह रहा है Moody takes thirty seconds to finish riding if he walks at his normal speed in the same direction, twenty second to finish the escalator if he walks at twice his normal speed in the same direction. तो बताना, ठीक है। दो टाइम दे रखे हैं, मैं थर्टी ट्वेंटी का एलसीएम ले रहा हूं, मैंने कहा सिक्सटी स्टेप्स हैं, अब मैंने कहा 60 स्टेप्स है, जब वो एस्केलेटर के साथ साथ जा रहा है उसकी नॉर्मल स्पीड मान लेते हैं, मूडी जा रहा है तो m प्लस एस्केलेटर की स्पीड e इक्वल्स टू 60 हो गई। मूडी ने जब अपनी स्पीड डबल कर दी तो वो हो गया टू एम, जा एस्केलेटर के साथ ही रहा तो प्लस ई कितना हो गया, उसकी स्पीड हो गई 20। अब 60 बाई 60 हो गया, यहाँ पर उसकी स्पीड कितनी हो जाती है 60 बाई 32 और यहाँ पे होती है 60 बाई 23। यहाँ से एम भी आ गया 1 और ई भी आ गया 1। अब क्या बोल रहा है कि कितना टाइम लेगा अगर वो जा रहा है एस्केलेटर पे और वो खुद खड़ा है, तो एम होगा नहीं, यानी 60 बाई 1 आंसर होगा 60। इतनी देर में क्वेश्चन हो सकता है। अब समझेंगे कि कैसे हुआ, ठीक है, अब समझेंगे कि कैसे हुआ, ये सब मैंने क्या किया, इनका मीनिंग क्या है, राइट। बट ये इतनी जल्दी हो सकता है, अब सुनो कैसे। अब देखो, जैसे ही आपने बोला Moody takes 30 seconds to finish riding an escalator if he walks it in the normal speed in the same direction. मतलब पहले जब मूडी ऐसे जा रहा है, ठीक है, ये मान लेते हैं मूडी है, अब ये सब मेरे मन में हो रहा है, ये ऊपर जा रहा है और ये एस्केलेटर जा रही है, एस्केलेटर की स्पीड ई पकड़ लेते हैं, मूडी की स्पीड एम पकड़ लेते हैं, राइट। मैंने ये जो है 20 और 30 इनका एलसीएम ले लिया और मान लिया कि ये जो स्टेप्स थे ये 60 स्टेप्स थे, राइट। 60 स्टेप्स में इसको लगा 30 सेकंड्स का टाइम, यानी इसकी स्पीड कितनी हो गई, अफेक्टिव स्पीड जो टोटल स्पीड इसकी हो गई, राइट, वो कितनी हो गई, मैंने कहा स्पीड हो गई भाई 60 स्टेप्स और टोटल टाइम ले रहा है 30 सेकंड्स, यानी इसकी स्पीड हो गई 2, दैट वाज दिस 2, करेक्ट। अब इसकी स्पीड एक्चुअली में है कितनी, इसकी स्पीड है एम प्लस ई, तो एम प्लस ई हो गया 2, एम प्लस ई क्यों, एम ये ऊपर जा रहा है, ई ये ऊपर जा रहा है। जितने बच्चों ने एस्केलेटर स्टेयर्स पढ़ रखा है वो जानते हैं कि जब भी स्टेयर्स के साथ जाओ आप दोनों की स्पीड ऐड हो जाती है, जैसे कि डाउन स्ट्रीम में होता है। तो मैन प्लस एस्केलेटर की स्पीड हो गई 2, स्पीड 2 क्यों हो गई, क्योंकि मैंने स्टेप 60 मान लिए, टाइम 30 था, 60 बाई 32, तो ये मैं इक्वेशन सीधा लिखा, राइट। उसके बाद उसने बोला कि इसको 20 सेकंड लग रहे हैं जब ही walks at twice his normal speed. अब जब इसकी स्पीड डबल हो गई तो एम की जगह क्या हो जाएगा, टू एम, एस्केलेटर वैसा का वैसा चल रहा है, इस टाइम पे इसको लग रहा है 20 सेकेंड्स, तो इसकी इफेक्टिव स्पीड कितनी हो गई, इसकी हो गई 60 steps, right, divide by 20 seconds, यानी कि 3, करेक्ट। तो यहाँ से मेरी दो इक्वेशन आई। ये 3 कहाँ से आया, ये 3 आया आपका 60 बाय 20 करके स्टेप्स बाय टाइम। अब यहाँ से ना मैंने ऑब्जर्व भी कर लिया कि यार एम बी वन रहा होगा, ए बी वन रहा होगा, one plus one two, two plus one three हो जाता है। नहीं तो आप मन में माइनस भी कर सकते थे, माइनस किया ये कटा, three minus two one, two M minus M, M, M equals to one, correct. यहाँ से मैंने तुरंत लिख दिया एम इक्वल्स टू वन और ई इक्वल्स टू वन, तो ये सब चीज़ें मेरे मन में चल ली।
अब ये कह रहा है कि उस दिन क्या हुआ होगा जिस दिन मूडी जाके स्टेयर्स पे खड़ा हो गया और सिर्फ एस्केलेटर लेके जा रही है। यानी अब क्या हुआ है कि ये भाई मूडी भाई आए, राइट, और मूडी भाई का मूड है कि आज मैं नहीं चलूंगा, तो ये खड़ा हुआ है, सिर्फ एस्केलेटर लेके जा रही है इसको। ई की वैल्यू कितनी है, 1। टोटल स्टेप कितने मान रखे आपने, 60। स्टेप्स अपॉन स्पीड कितनी हो गई, 1, क्योंकि ये तो चल ही नहीं रहा, तो टाइम कितना आ गया, टाइम आ गया 60 अपॉन 1, यानी कि 60 सेकेंड्स। तो ये सब कहानी मैंने करी अपने मन में, I directly wrote the equations, और आप भी शायद लिख पाओगे। अगर आप एस्केलेटर के साथ जाते हो तो एम प्लस ई, अगेंस्ट आते हो तो एम माइनस ई, और अब आपने जाते जाते अपनी स्पीड डबल कर दी तो टू एम प्लस ई, एस्केलेटर की डबल हो गई तो एम प्लस टू ई, ये सब चीज़ें कैट करवा सकता है। The aptitude which we used was कि हमने मूडी का टाइम और ये जो सेकंड वाला सिनेरियो, दोनों टाइम के जो सिनेरियोज हैं, राइट, उन सिनेरियोज के टाइम का एलसीएम लेके टोटल स्टेप्स मान लिया, and that made our calculation super easy, super easy. समझ गए गाइस? तो ये है कहानी, ये क्वेश्चन 2 हो गया। आप शायद नोट कर रहे होगे, नोट करके बताना मुझे लास्ट में कितना टाइम लगता है 9 क्वेश्चन मुझे करने में, ठीक है, क्लियर है ना, इन सब एक्सप्लेनेशन पार्ट को हटाने में, राइट। 2 क्वेश्चन हो गए, तीसरे क्वेश्चन पे चले, फिर वापस वही पहले फास्ट तरीका, अगर उसको प्रोसेस कर पाते हो मेरे साथ साथ तो बहुत ही बढ़िया बात है, नहीं कर पाते तो डरना मत, वहां पे रिपीट मत करते रहना देखने के लिए कि ये क्या हो रहा है, वेट करना मेरी एक्सप्लेनेशन के लिए, मैं डिटेल भी दूंगा, ठीक है। चलो तीसरा सवाल, confusing statements but straightforward question. Two cars travel from different location at constant speed to meet each other starting at the same time, they take 1.5 hours. ठीक है, सेम डायरेक्शन में निकल रहे हैं तो 1.5 घंटा लग रहा है अगर ये एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, और 10.5 आवर्स लग रहा है अगर सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। ऐसे आ रहे हैं तो 1.5 घंटा, ऐसे जा रहे हैं तो 10.5 hours. If the speed of slower is 60 kilometre per hour then distance travelled by smaller, तो डिस्टेंस बाय स्मॉलर कितना होने वाला है, स्पीड बाय स्मॉलर जो कि 60 दे रखी है, into time by smaller by the slower car when it meets the other car while travelling towards each other. एक दूसरे की तरफ आते हैं तो कितना टाइम लेते हैं, 1.5 घंटा लेते हैं, तो इसको स्पीड इंटू टाइम, ये तो बहुत ही सीधा क्वेश्चन था, आंसर आ गया 90, खत्म। सर ये क्या हुआ, अब समझो क्या हुआ। सिनेरियो देखो, दो कार है, राइट, दो कार है, क्या हुआ, कह रहा है कि जब ये एक दूसरे की तरफ आती हैं तो 1.5 घंटा लेती हैं, बहुत बढ़िया। दोनों एक डायरेक्शन में जाती हैं तो 10.5 घंटा लेती है, बहुत बढ़िया। फिर क्वेश्चन हमसे पूछा है उस कहानी का जब ये ट्रेवल टुवर्ड्स ईच अदर कर रही है, यानी इस सिनेरियो को, तो देखेंगे दूसरा वाला काम आ रहा है कि नहीं आ रहा है, पर अभी क्वेश्चन तो इस सिनेरियो को पूछा तो उसका डायग्राम सा मेरे मन में बन गया ऐसा, राइट, कि ये दोनों एक दूसरे की तरफ चलेंगी। उसके बाद कह रहा है कि जो स्लोअर कार है उसको कार पकड़ लेते हैं, ये 60 किलोमीटर पर आ रहा है, बहुत बढ़िया, और ये दोनों एक दूसरे की तरफ चलने वाली हैं। चलो भाई मेरे को क्या है, और मुझे पता है 1.5 घंटे में मिल जाएंगी, right, they meet at 1.5 hours, correct, ये लिखा हुआ है। टू मीट ईच अदर, वहां से चलता हुआ आ रहा है, they take 1.5 hours if they travel towards each other, जो मैंने बना दिया, 1.5 घंटे मिलने वाली मिलाए। ये कार चली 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 और ये टाइम यहां से यहां तक पहुंचने में मिलने का टाइम इनको लगा 1.5 घंटा, राइट। ये 1.5 आवर्स में यहाँ से यहाँ तक आ गई और ये 1.5 आवर्स में यहाँ से यहाँ तक आ गई। हम इसकी बात कर ही नहीं रहे क्योंकि हमसे स्मॉलर कार का पूछा है। Distance travelled in kilometre by the slower car, यानी इस कार का डिस्टेंस कितना होगा, ये स्पीड है, ये इसका टाइम है, तो distance equals to speed into time, sixteen to one point five, ninety, answer खत्म। ये सिनेरियो मन में चला। क्वेश्चन सिर्फ आपको इसका कोई काम ही नहीं है, साढ़े दस घंटे का पागल बना रहा है। जब वो ऐसे चल रही है, डेढ़ घंटे ले रही है, इसकी स्पीड सिक्सटी है, तो ये कितना आ रहा है, सिक्सटी इंटू चलते जा रहा है वन पॉइंट फाइव, नाइन्टी चला है मिलने तक, खत्म बात। क्वेश्चन ऐसे बेवकूफ बना रहा था बस, राइट। हम डर रहे थे स्पीड डिस्टेंस टाइम तो, तो क्वेश्चन टफ आते हैं, अपोजिट डायरेक्शन से ट्रेन आती है तो टफ आते हैं, तो कॉन्सेप्ट डिफिकल्ट लगते हैं, हम छोड़ देते हैं। Two lines question, CAT 2022, मतलब क्वेश्चन आसान है, बिल्कुल है। चौथे सवाल पे चलें, तैयार हो? Get your clocks ready. Smart approach of average, अब देखते हैं। Consider six distinct natural number, चार छह अलग अलग नेचुरल नंबर्स है। Average of the two smallest number is 14, इन दोनों की एवरेज 14 है, यानी कि सम 28 है। नंबर्स क्या I don't know. Average of the two largest numbers is 28, यानी कि इनकी ये सम जो है वो 56 है। And then the maximum possible value of the average of these six, average maximum करनी है मतलब इन दोनों को मैक्सिमम करना है, ये तो ऑलरेडी फिक्स ही है, यानी इन दोनों को मैक्सिमम करो तो इसको 28 28 तो नहीं कर सकते, 27 29 होंगे, तो ये 26 और 25, यानी इनकी मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू 51, 50 50 100, 128, 129 and 135। 135 divide by 6 and that gives us 222.5। A is the answer. खत्म, स्टॉप कर दो वॉच। सर क्या हुआ समझ नहीं लगी, समझाऊंगा तो अब, अभी तो समझाया कहा था, अब समझेंगे क्या किया है सर ने। सुनो मेरी बात, जैसे उसने बोला सिक्स डिस्टिंक्ट नेचुरल नंबर, ये डिस्टिंक्ट मेरे दिमाग में छप गया। छह नंबर मैंने छह डैश बना दिया, परफेक्ट। अब कह रहा है average of the two smallest is 28, मैंने सॉरी 14, मैंने कहा इनका सम तो 28 है, फिक्स है, कोई नहीं ला सकता, नंबर कुछ भी I don't care really, sum 28 है। लार्जेस्ट टू नंबर का एवरेज है 28, यानी 28 टू जा, इसका सम 56 हो गया, इसको भी कोई चेंज नहीं कर सकता, इसको भी कोई चेंज नहीं कर सकता, ये दोनों तो सेट है, राइट। नंबर्स क्या है वो देखेंगे, सोचने की जरूरत पड़ती कि नहीं। अब कह रहा है मैक्सिमम पॉसिबल एवरेज, यानी ये दो नंबर अभी आपके हाथ में है, इनका सम आपके हाथ में, इसको मैक्सिमाइज करो, ये मैक्सिमाइज हो गया तो मैक्सिमम एवरेज, ये मिनिमाइज हो गया तो मिनिमम एवरेज। सही बात है, क्योंकि भाई इसका सम और इसका सम तो फिक्स है, ये तो मिला के 56 रहने वाले हैं, ये मिला के 28 रहने वाले हैं, इनको आप नहीं छेड़ सकते, बट इन दोनों नंबर्स को आप छेड़ सकते हो। तो ये दोनों नंबर्स कैसे मैक्सिमाइज करे जाएं सोचते हैं। इधर एवरेज चाहिए 28, राइट, तो अब आप क्या चाहते हो, इन नंबर्स को बढ़ा, और ये नंबर इनसे छोटे हैं क्योंकि ये लार्जेस्ट टू नंबर हैं। अब अगर आपने मान लेते हैं 56 को ऐसे बांट दिया कि भाई ये 50 और ये 6 है, अब ये 6 से छोटा होना पड़ेगा, यानी ये नंबर तो छोटे हो गए, तो इनको मैक्सिमाइज करो। अगर ये मैक्सिमाइज हो जाएंगे तो ये अपने आप मैक्सिमाइज हो जाएगा, क्योंकि इनको इससे तो छोटा ही रहना है। अब अगर आप ये 56 को उठा के देखो, 46 और 10 रख दिए, अब आप बेचारे कंस्ट्रेंट हो गए हो, आपको ये 10 से छोटा रखना पड़ेगा और वो रखना नहीं चाहते, आप तो बड़ा रखना चाहते हो। तो इनकी मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू क्या है? अब इनकी एवरेज जब 28 है तो इनकी मैक्सिमम पॉसिबल एवरेज 28 28 रहती, पर क्योंकि उसने डिस्टिंक्ट बोल दिया तो आप 28 28 नहीं रख सकते। तो then the second best possibility इसकी, इसको 29 कर देते हैं, एक बढ़ा देते हैं और इसको एक कम कर देते हैं। तो आपने इसको 27 कर दिया और इसको 29। This is the best possibility for us, ताकि मैं इसको मैक्सिमाइज कर पाऊँ। अब जब ये भाई सेट हो गए तो इनकी सबसे बड़ी पॉसिबल वैल्यू क्या है, 26 और 25। गेम खत्म। अब हो गया अपना गेम। अब ये 26 25, इनका सम 51, इनका 56 है ही, इनका 28 है ही, ऐड कर दिया, एवरेज निकालने डिवाइड बाय 6, कैलकुलेशन थोड़ी फास्ट की, गेम खत्म। अब ये मेरे माइंड में चला, मेरे दिमाग में सेट है, मैक्सिमाइज करना होता तो इनको मैक्सिमाइज करो, खत्म, right, game over. Sir minimise करना होता है, एवरेज के उल्टा कर देता तो बेटा इनको मैक्सिमाइज करते। अब इसको हम कर देते 13 15 या तो इसको 13 15 करते, नहीं, क्या बोला, डिस्टिंक्ट नेचुरल नंबर, इसको मैं एक कर देता, इसको मैं 27 कर देता, राइट, यहाँ से फिर मैक्सिमम होने लग जाते। अब इसको छोटा करना है आपको तो क्या करोगे, 14 14 करोगे, राइट। अब आप इसको 14 14 करोगे तो आपको 14 से ऊपर रखना पड़ेगा, करेक्ट। तो कुछ भी कर लो, बेस्ट है इसका 14 14, अब वो रख नहीं पाओगे क्योंकि डिस्टिंक्ट है, तो 13 और 15 रख देंगे। अब 13 15 रख दिया तो मेरे पास 16 17 के ऑप्शन खुल गया। 16 17 से छोटा तो मैं इनको कभी रख ही नहीं पाऊंगा, सही बात है कि नहीं। अब जैसे इसको 12 16 कर दोगे तो ये 17 18 होने लगेगा। तो अगर आपको मिनिमाइज करना है तो इनके पास चिपकाओ, मैक्सिमाइज करना है तो उनके पास चिपकाओ, दैट्स इट, क्योंकि ये फिक्स है, ये फिक्स है, क्लियर, डन। चलो भाई बहुत बढ़िया। खैर हमारा क्वेश्चन मैक्सिमम का था, तो this is the average thing which you have learned, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चार क्वेश्चन 2022 slot 3 A M G M पे सवाल, ठीक है। कैल्क गेट योर क्लॉक्स रेडी, एक क्वेश्चन फिर से मैं करूंगा and then the explanation part will follow. पहली बार में कैचअप कर पाओ तो बढ़िया, नहीं कर पाओ तो टेंशन मत लेना, आगे बढ़ना। If C is this for some known reason then C can not take the value, ठीक है भाई। तो इसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू निकाल लेते हैं, तो इसकी होगी भाई दिस इंटू दिस करूंगा 16 इंटू 49, उसका रूट करूंगा 4 आएगा, 4 इंटू 7 28, 28 टू जा 56, यानी ये नंबर 56 से बड़ा होगा, राइट, या फिर माइनस फिफ्टी सिक्स से छोटा होगा। क्या हो रहा है भाई इसमें, माइनस फिफ्टी सिक्स से छोटे में ये आ रहा है, ये, ये आंसर है भाई सी माइनस फिफ्टी, खत्म, डन। सर ये कैसे हो गया, समझ ही नहीं है ये तो, रुको अब समझाएंगे, अभी तुम्हें भी समझ में आएगा ये नंबर तक कैसे पहुंचा मैं। अब देखो ए एम जी एम क्या कहता है, राइट, ए एम जी एम क्या कहता है, समझो इसको।
A M G M कहता है कि भाई दो नंबर्स के सम डिवाइड बाय टू यानी उनका अरिथमेटिक मीन, ये ग्रेटर देन इक्वल होगा ज्योमेट्रिक मीन के। ज्योमेट्रिक मीन क्या होता है? उन्हीं दो नंबर का प्रोडक्ट का अंडर रूट, ठीक है, this will be greater than equal to root A B. ये कहता है आपका A M G M inequality. जब भी आपको ऐसे दिखे ना कि ये एक्स इधर उधर जा रहे हैं, वाई इधर उधर जा रहे हैं और बात हो रही हो मैक्सिमम मिनिमम की, can not take the value की, समझ जाना, यानी रेंज ओरिएंटेड बात हो रही हो तो समझ जाना यही लगने वाला है। फायदा क्यों है? क्योंकि जब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका एक्स से एक्स और वाई से वाई कटेगा। अब मैं कह रहा हूँ एज्यूम करो कि आपके पास दो नंबर है, एक नंबर है ए जो कि आपके पास sixteen x upon y, correct, और दूसरा नंबर आपके पास बी जो कि है forty nine y upon x, done. अब देखो, अब जब मैं a plus b upon two करूंगा ना, ए प्लस बी से मेरे पास सी बन जाएगा, यही तो मैं चाहता हूँ, डन। अब अपन ये लगाते हैं M G M inequality, this plus this यानी कि sixteen x upon y plus forty nine y upon x upon two. अब मैं यही कर रहा था अपने मन में, मैं ये क्यों स्टेप लिखूँ, मुझे पता है ना this plus this upon two करने वाला हूँ, दिस प्लस दिस क्या है सी, तो मैंने अपने मन में सीधा सी बाई टू पढ़ा इसको, right. A M G M inequality मन में चल रही है, ये मैंने कहा ए प्लस बी जो कि मेरे दिमाग में आया सी, सी बाई टू। अब ग्रेटर देन इक्वल्स टू, अब रूट ए भी है यानी इन दोनों का प्रोडक्ट, इन्हीं दोनों को मैंने मन में मल्टीप्लाई किया और आसान है, एक्स से एक्स कटा, वाई से वाई कटा, मैं रूट ले रहा हूँ मन में, तो सिक्सटीन फोर बन गया होगा और ये सेवन बन गया, फोर सेवन या ट्वेंटी एट पढ़ा मैंने, ट्वेंटी एट का टू इधर भेजा फिफ्टी सिक्स, समझे। अब तुम यहाँ देखो, अभी भी नहीं समझ पाए तो यहाँ देखो sixteen x upon y multiply by forty nine y by by x करना है, ये मैंने मन में किया, कर सकते हो आप भी अब मन में, ये तो मन में कट ही जाएगा, दो नंबर आपके सामने चमकते हुए नजर आ रहे हैं, ये आपने काट दिया। अब इनको रूट से बाहर भी ले जाना है आपने, तो सिक्सटीन का मेरे मन में बाहर आया फोर और फोर्टी नाइन का मेरे मन में बाहर आया सेवन, विच बिकेम ट्वेंटी एट, और फिर ये टू उधर गया तो सी ग्रेटर देन कितना आ गया twenty into two fifty six. तो ये पार्ट मैंने मन में किया कि दिस प्लस दिस यानी कि सी बाय टू, मेरे मन में लिखा हुआ है c by two greater than equals to, ये कटा four seven twenty eight into two fifty six, मैंने लिखा सीधा फिफ्टी सिक्स। अब ये फिफ्टी सिक्स से होता है बड़ा जब ये पॉजिटिव हो जाए दोनों नंबर, और जब यही नेगेटिव हो जाते हैं तो ये माइनस फिफ्टी सिक्स से हो जाता है छोटा। बस ये बात दिमाग में रखनी है कि ये नंबर अगर फिफ्टी सिक्स आगे करके तो फिफ्टी सिक्स से बड़ा रहेगा अगर आपके ए और बी पॉजिटिव है तो, और अगर यही कल को नेगेटिव निकल गए, राइट, पॉजिटिव है तो फिफ्टी सिक्स से बड़ा होगा, और यही नंबर नेगेटिव बन गए तो ये माइनस ऑफ फिफ्टी सिक्स बन जाएगा और उससे छोटा बन जाएगा। यानी आपके पास या तो इससे छोटी वैल्यू आ सकती है या ऊपर वाली वैल्यू आ सकती है। माइनस सेवेंटी इससे छोटी है, ये आप अटेन कर सकते हो। सिक्सटी इससे ऊपर है, ये भी आप अटेन कर सकते हो। This region you can attain, this region you can attain, इसके बीच में नहीं बना सकते आप, सिंपल।
फिर माइनस फिफ्टी ये नहीं बना सकते आप, माइनस फिफ्टी यहाँ पड़ा होगा कहीं, करेक्ट। माइनस सिक्सटी बना सकते हो, ये यहाँ पड़ा होगा, दिस इज ऑल्सो अलाउड। तो इसके ऊपर जाना अलाउड है और इसके नीचे जाना अलाउड है, इसके बीच की बात है ना, नॉट अलाउड, दैट्स इट। ये किया मैंने मन में, समझे? तो ये सब बातें क्लियर होनी चाहिए, A M G M inequality आना चाहिए हमको, राइट। छोटी छोटी बातें आनी चाहिए, एवरेज का कॉन्सेप्ट आना चाहिए। तो ये सब क्वेश्चन बनते हैं, पंद्रह पंद्रह सेकंड में बनते हैं। Your preparation should be strong, ठीक है। आगे बढ़े, क्वेश्चन सिक्स की बात करते हैं वापस। Get the things ready, don't worry if you are not at this pace right now. अगर आपसे तीस सेकंड में बन रहा है वेरी गुड, एक मिनट में बन रहा है वेरी गुड, डेढ़ मिनट तक बन रहा है वेरी गुड, नहीं तो सीखने को मिल रहा है then also very good, right. चले आगे बात करें, लेट्स गो अहेड। अगर आपको पता है तो आपको पता है, ये क्या बात है। देखो क्वाड्रिलेटरल है, इंटीजर वैल्यूज हैं, तीन साइड है, one two four, total number of possibility, कुछ भी कर लो, चार पाँच छः सात, सम से छोटा रहेगा और सबसे बड़े में से बाकी दोनों का सम माइनस कर दो, तीन फोर माइनस थ्री वन, वन से बड़ा रहेगा, तो two three four five six, एक दो तीन चार पाँच, फाइव आंसर, दैट्स इट, खत्म। देखा कैसे हो गया सर ये, समझते हैं बेटा, समझ नहीं तो बैठे। अभी बड़ी सीधी सी बात होती है कि क्वाड्रिलेटरल की अगर तीन साइड आपके पास वन टू और फोर दे रखी है, जो बची हुई चौथी साइड है, fourth side will always be less than sum of the all three, four five six seven, यहाँ से आया seven, four plus two plus one, and will always be greater than जो भी इन तीनों में सबसे बड़ी है उसमें से माइनस करो सम ऑफ अदर टू, ठीक है, सम ऑफ अदर टू। तो ये किया मैंने मन में, फोर माइनस ये सबसे बड़ी वाली में से माइनस किया, इन दोनों का सम कितना हुआ, टू और वन का थ्री, फोर माइनस थ्री बन गया वन, वन से बड़ी और सेवन से छोटी, टू से लेके सिक्स तक गिन लिए मैनुअली, खत्म। छोटे नंबर्स थे मैनुअली गिन लिए, खत्म बात। वन और सेवन भी नहीं लेने, इस बात का याद रखना बस, डन। ये तो क्वेश्चन वैसे भी आसान था, कॉन्सेप्ट आता होगा तो very easily you can do. छः क्वेश्चन हो चुके हैं, अठारह नंबर मिल चुके हैं, and I don't know how much time I have taken, not in the explanation part but doing myself, ठीक है। तो आप ये नोटिस कर सकते हो। नाउ यू एक्चुअली नो कि ये ट्रिक्स काम आती हैं। अगर मैं ये करके नहीं दिखाऊँ ना आज तो आपको पता नहीं चलेगा ट्रिक्स काम आती है। तो जनरल तो कर रहे हो सर, पाँच पाँच मिनट लग रहे हैं आपको तो एक क्वेश्चन करने में, फिर हमारा क्या फ़ायदा, बोल रहे हो अंडर वन मिनट है, लगा रहे पाँच मिनट है। तो वो दिखा रहा हूँ कि अंडर वन मिनट में होते हैं, बट एक्सप्लेन कर रहा हूँ आपको ताकि आप आज भले ही एक मिनट में ना कर पाओ, पर आने वाले समय में शायद एक महीने बाद, दो महीने बाद एक मिनट के अंदर कर पा रहे होगे, क्योंकि अब आपको वो हैक और वो की मिल रही है।
मज़ा आ रहा होगा तो बताना, मैं ऐसी और वीडियोस लेके आऊँगा, सारी ट्रिक्स लेके आऊँगा कि सारे एक एक पी वाई क्यू को मैं एक मिनट के अंदर लेके आ जाऊँगा, एक्सेप्ट द वंस जिनमें कैलकुलेशन डिमांड होती है और वहाँ लगेगा टाइम ज़्यादा, ठीक है। तो समझो कैलकुलेशंस कैसे मन में कर रहा हूँ मैं, और उतने फास्ट आप लोग भी हो सकते हो, बस भरोसा रखना है अपने ऊपर। सर मैं तो मैथ्स बैकग्राउंड से नहीं हूँ, मैं कैसे इस लेवल को रीच करूँगा? बेटा कर पाएगा, डर मत। जितने लोग तेरे को बोल रहे हैं ना कि तेरे से नहीं होगा, तू मैथ्स बैकग्राउंड से नहीं है, ये वो, ये सब भाई खुद नहीं कर रहे हैं, आपको भी नहीं करने दे रहे। नेगेटिविटी से दूर भागो, पॉजिटिविटी की तरफ आओ। कोई भी बच्चा स्टार्ट करके कर सकता है, बस वो गिव अप ना करे, वो सीखे, राइट। हम यहाँ पे ना क्या करते हैं, बस वीडियोस देखते रहते हैं, फॉल्ट देखते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, पर हम अपने आप को ग्रो करने की बात नहीं करते। अगर हम उसकी तरफ फोकस करेंगे ना तो कुछ ना कुछ सीखने को मिलता रहेगा और हम ग्रो करते रहेंगे। और अगर आप ग्रो करते रहे हो ना, कुछ कुछ नया सीखते जा रहे हो, तो एक दिन तो आप काफ़ी सारी चीज़ें सीख ही जाओगे ना यार। आपकी राइटिंग स्लो है पर रोज आप दस वर्ड लिखते हो, लिखते लिखते कब आप पूरी किताब लिख दोगे पता नहीं चलेगा आपको, समझ रहे हो इस बात को। चलो, easy geometry if you know of course, right. Some people might say कि सर ये इजी नहीं था, टफ था, राइट। बट आज जब आप इस क्वेश्चन को जान लोगे, कॉन्सेप्ट को जान लोगे, तो कल आपके लिए आसान बन जाएगा, ठीक है। चलो, suppose the medians B D and C medians है तो ओ सेंट्रॉइड हो गया, A B C meet at O, area of triangle A B C is एक सौ आठ, ई ओ डी निकालना है, ठीक है। ये हो गया आपका एक सौ आठ, तो ये हो गया आपके fifty four fifty four, right, fifty four fifty four हो गया, तो ये रेशियो है टू इज टू वन, यानी ये थर्टी सिक्स और ये अट्ठारह, इसको मैंने जोड़ दिया तो ये वापस टू इज टू वन, ये अट्ठारह तो ये नौ, आंसर हो गया नौ, दैट्स इट, काउंट, गेम तो खत्म है, आंसर आने वाला है नौ। तो देखते हैं बेटा नौ कैसे आया, ठीक है। अब इसको समझते हैं, राइट। एक बार मैं इन सबको मिटो देता हूँ सो दैट यू अंडरस्टैंड कि क्या हुआ है, और वापस आ जाओ। अब समझो कि दो चीज़ें होती हैं, राइट, और उसको बात करते हैं। सबसे पहली चीज़ आपको क्या मालूम होनी चाहिए कि जो आपका मीडियन है, अगर आपके पास एक ट्रायंगल है, द फर्स्ट कंसेप्ट, सीखने को भी बहुत कुछ मिलेगा, आप सीखते जाओ बस। अगर आप मीडियन बनाते हो तो ट्रायंगल का अगर एरिया ए है, right, rather than A let's take a number, समझने में आसानी होती है, राइट। हमारे केस में कितना था एक सौ आठ, तो ये मीडियन आपको आधा आधा बांट देती है, फिफ्टी फोर फिफ्टी फोर, राइट। यही हमने यहाँ पे किया कि ये मीडियन थी सी, तो मैंने एक सौ आठ को बांट दिया, ये फिफ्टी फोर और येलो वाला एरिया आपके पास हो गया फिफ्टी फोर, राइट। इस एरिया की बात कर रहा हूँ मैं, ये येलो एरिया आपके पास हो चुका है फिफ्टी फोर आधा। अब दूसरी चीज़ ये समझना गाइस कि अब जैसे यहाँ आपके पास ये एरिया फिफ्टी फोर है, ठीक है, मैं नंबर कर देता हूँ आपके लिए to make the things easy, B C E, ये आपके पास फिफ्टी फोर है। अब आपने यहाँ से देखो ये लाइन जा रही है और हम जानते हैं सेंट्रोइड इसको टू इज टू वन के रेशियो में बांट देता है, तो यानी ये टू इज टू वन का रेशियो है, राइट। और ये पूरा एरिया जो है आपके पास है फिफ्टी फोर। अब एक बात याद रखना कि जैसे ही आप ट्रायंगल के अंदर एक लाइन बना के इसको बेस को बांटोगे तो जिस रेशियो में बेस बटेगी उसी रेशियो में एरिया बढ़ जाएगा। मीडियन अपोजिट बेस को वन इस टू वन के रेशियो में बांटती थी तो इक्वल इक्वल बढ़ता था। इसने टू इस टू वन में बांटा है तो ये रेशियो भी टू इस टू वन के एरिया में बढ़ जाएगा। सिंपल, एक ट्रायंगल के अंदर अपोजिट वर्टेक्स से मार दो लाइन, जिस रेशियो में बेस बटेगी उसी रेशियो में एरिया बटेगा, यही लॉ है। अब 54 को टू इस टू वन के रेशियो में बांटा तो ऑफकोर्स ये 18 थ्री जाए तो 18 टू जाए ये बना होगा और 18 वन जाए ये बना होगा। आपको करना है तो एक्स और टू एक्स मान के x plus two x three x equals to fifty four करके भी करो, पर काफ़ी लोग फास्ट कैलकुलेशन मेरे ख्याल से कर पा रहे होंगे कि 54 को वन इस टू बांटा, ये 18 ये 36, यानी अपने पास ये कहानी आ चुकी है 18, राइट, और ये आ चुकी है 36। अब हमसे बात कर रहा था ई ओ डी की, राइट। अब आप देखो इधर आ जाओ, मैं ये वाली फिगर बना रहा हूँ, ये ऐसे आप पहुँच चुके हो, ठीक है, ये आपके पास है ई, ये आपके पास है डी। अब वापस आपने ट्रायंगल से एक लाइन मारी है। अब जब एक वर्टेक्स से लाइन मारोगे, जिस रेशियो में आपकी ये लाइन होगी, जो आप जानते हो टू इस टू वन का रेशियो है, क्योंकि ये भी तो मीडियन ही है, उसी रेशियो में ये वाला एरिया बटेगा, करेक्ट और नॉट। और जब ये पार्ट 18 है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये आप निकाल चुके हो, तो ये कितना हुआ, टू इस टू वन का रेशियो, ये 18 तो ये 9, ये किया था मैंने बस, क्लियर, गेम खत्म। तो अपन ने कहा कि भाई टोटल 108, ये वाला 54, 36 और 18, क्योंकि टू इस टू वन में बटा। अब इधर आ गए, ये एरिया आपके पास है 18, इतना एरिया, और ये रेशियो है टू इस टू वन, तो टू नाइन जा वन नाइन जा, ये एरिया हो गया 9, खत्म, क्लियर। तो ये गेम है बस, क्लियर, इतनी सी बात है, समझ गए होगे तो बहुत ही बढ़िया। अब ये रूल ज्योमेट्री आने चाहिए, ऑफकोर्स हम कैट के पेपर को डिस्कस कर रहे हैं तो of course we are going to use quant के basic rules, right, and you can see that कि ये कितनी जल्दी हम लोग कर सकते हैं। 7 क्वेश्चन हो गए, 21 नंबर, आठवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं गाइस, ठीक है। एलसीएम प्लस डिविजिबिलिटी चेक कर दें इसको। A school has less than 5,000 students and if the students are divided equally into the teams of 9, 10, 12 and 25, तो 4 लोग बचते हैं, ठीक है। तो इनका एलसीएम ले लो, प्लस 4 करना है, उतने लोग बचेंगे। एलसीएम ले इनका, तो एलसीएम आ गया इसका 25, 25 ने ये खत्म कर दिया होगा, एक 2 लिख देते हैं, 10 निपट गया इसका पूरा, 25 निपट गया, 2 से ये 6 बचा होगा और 9 लिख देता हूँ, फिर पूरा 9 निपट गया। जब 9 निपटा तो इसका एक 2 और बचा होगा और इंटू 2, ये मैंने तो फास्ट एलसीएम ले लिया, ये हो गया 50, 45, अ, पचास into nine two four fifty into two नौ सौ, एलसीएम आ रहा है गाइज 904 बच रहे हैं, यानी जो नंबर ऑफ लोग हैं वो है 904, 1804 एंड 2704 या 3604 या 4504, क्योंकि 5000 से कम है।
एंड जब ग्यारह में बांटोगे तो कोई नहीं बच रहा, यानी ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए, ये तो है नहीं। एक चार आठ चार बारह ग्यारह ये है, तो ऑफ कोर्स बाकी नहीं होते होंगे, ये भी नहीं है। दस तीन सात पाँच चार नौ चार पाँच ये भी नहीं है, तो अठारह सौ चार बच्चे हैं। और मैक्सिमम जब बारह में बांट रहे हो, बारह में अगर बांटोगे तो वन जा जाएगा, अट्ठारह सौ पे डेढ़ सौ चले जाएगा, चार बच जाएंगे, तो डेढ़ सौ हो गया guys. One fifty is the answer, that is it. Sir इतना फास्ट कैसे, ये कैलकुलेशन हम कैसे सीख पाएंगे? सीख पाओगे, अब तुम्हारी बारी, सीखो आप, ठीक है, अब तुम सीखो। देखो क्या हो रही है कहानी। सबसे पहले मेथड तो क्लियर है कि भाई ये तो हम बचपन से क्वेश्चन करते हुए आ रहे हैं कि नौ में बांट रहे हो, दस में बांट रहे हो, बारह में बांट रहे हो, पच्चीस में बांट रहे हो, तो सब में चार चार बच जाते हैं। यानी जो भी नंबर है वो इन सब के मल्टीपल से चार ज़्यादा है, तो इनका कॉमन मल्टीपल निकालते हैं और सब में चार चार बच जाते हैं, उसमें चार ऐड कर देंगे। तो मैंने इन चारों का एलसीएम निकाल लिया। अब इनका एलसीएम आप लोग निकालते हो बड़े तरीके से, ठीक है। मैं देखो कैसे निकालना सिखा रहा हूँ, ट्राई करना है इसको समझने का, आपको नॉर्मल तरीका तो एलसीएम निकालने का आता ही होगा। देखो कि कैसे हम क्विकली कर सकते हैं। सबसे बड़ा नंबर पकड़ो, मैंने सीधा लिखा पच्चीस, आप दो बार फाइव लिखते, आप क्या करते, आप पहले फाइव लिखते, आप इसको टू बना देते, ये कटता नहीं, ये ऐसे ही आ जाता, ये भी ऐसे का ऐसे आ जाता, ये फाइव बचता, आप फिर दोबारा फाइव लिखते हैं ना, तो ये नौ हो जाता, ये टू हो जाता, ये बारह हो जाता, ये एक। अब ये नहीं कर रहे, मैं कह रहा हूँ आप सीधा पच्चीस लिखो, ट्वेंटी फाइव पे ये खत्म, ट्वेंटी फाइव में आपने दो फाइव लिखे होंगे, एक फाइव ने इसका टू बना दिया होगा, ये मन में कर सकते हो कि नहीं, तो ये टू बचा होता बस, आगे तो चलना यही है ना, समझ रहे हो क्या कर रहे हो, यही मैंने यहाँ किया था। तो अब देखो, अब मैं डायरेक्ट करूंगा, फंडा समझ आ गया कि मैं ऐसा कर क्यों रहा हूँ, तो मैं सबसे बड़ा वाला उठा रहा हूँ, ठीक है। सबसे बड़ा है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव मतलब मैं दो फाइव लेके भाग गया। अब जब मैं दो फाइव लेके भागा तो मैं इसका भी फाइव लेके चला गया हूँ। अब क्योंकि इसके पास टू बचा था तो मैंने एक टू लिख दिया। अब मैं सबके टू लेके भाग गया एक एक, तो मैं इसका टू लेके भागा, इसका भी एक टू लेके भाग गया हूँ सिक्स, डन। अब मैं नाइन लेके भागा, नाइन लेके भागने का मतलब मैं सबके दो दो थ्री लेके भाग गया, नाइन में दो थ्री आते हैं, तो ये निपट गया होगा, इसके दोनों थ्री खत्म। अब इसके पास दो तो नहीं है पर एक तो है, अब इसका भी तो एक थ्री लेके भाग ही गया होगा ना, तो इसके पास एक टू बचा। अब ये टू के लिए मैंने यहाँ टू लिख दिया। So that is the fastest way of doing LCM, right. आपको प्रैक्टिस लगेगी ऑफकोर्स, HCF LCM में आपको नंबर सिस्टम में मिल जाएगा, विनीत सर का फाउंडेशन क्लास उन्होंने सिखा रखा होगा, अदरवाइज अपकमिंग पेड बैचेस में हम लोग सिखा ही रहे हैं। तो this is it and now you have the LCM. अब इसको मल्टीप्लाई करना आसान है, टू टू जा फोर, फोर ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, ये मन में हो गया, hundred into nine nine hundred, LCM nine hundred आ गया। यानी नाइन हंड्रेड के मल्टीपल्स जो हैं वो सारे इनके कॉमन मल्टीपल्स हैं और सब में चार चार बच्चा बच जाता है। तो मैंने नाइन हंड्रेड के मल्टीपल करे नौ सौ, अट्ठारह सौ, सत्ताईस सौ, छत्तीस सौ, फोर्टी फोर हंड्रेड, सब में चार चार ऐड कर दिया। इसके आगे क्यों नहीं गया? क्योंकि पाँच हज़ार से कम बच्चे, इसके आगे फिफ्टी फोर हंड्रेड फोर हो जाएगा, राइट। तो ये पॉसिबिलिटीज है। अब इलेवन का मल्टीपल है, अब इलेवन का डिविजिबिलिटी क्या होता है कि इवन टर्म्स और ऑड टर्म्स जो प्लेस्ड टर्म्स है उनको ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, इलेवन का मल्टीपल होना चाहिए। Nine four thirteen minus zero thirteen आ रहा है, इलेवन से जाता नहीं है। एट और फोर ट्वेल्व और ये one, twelve minus one eleven चला गया, तो ये हो सकती है कहानी, ये इलेवन से डिवाइड होता है। ये सेवन और फोर इलेवन और ये two, eleven minus two nine, ये तो हो नहीं रहा इलेवन से divide. Similarly six four ten minus three, यहाँ से सेवन आ रहा है। Five four nine minus four five आ रहा है, राइट। तो ये सब तो भाई जा नहीं रहे इलेवन से, तो यही अट्ठारह सौ चार बच्चे रहे होंगे। अब जब इनमें से बारह बारह निकाल रहे हो तो इसको मैंने बारह से डिवाइड कर दिया, ट्वेल्व फिफ्टीन जा अठारह सौ होता है, करेक्ट। ट्वेल्व टेन जा कितना होता है बारह सौ, जब ट्वेल्व टेन जा बारह सौ है तो ट्वेल्व फाइव जा कितना होगा, ट्वेल्व फाइव जा कितना हो जाएगा, ये ट्वेल्व हंड्रेड जाओगे बारह सौ, तो ट्वेल्व फिफ्टी जा कितना हो जाएगा छः सौ, यानी कि अठारह सौ। ये कर लिया मैंने मन में, डन। तो डेढ़ सौ हो गया, चार बच्चे, हम क्या करें, बचे तो बचे। तो ये गाइज आपकी कहानी, ठीक है। Now we are done with eight questions and you have seen how fast we can get. What we need to do is we need to practice and we need to know the right concepts. X plus one by x बार बार आएगा, ज्योमेट्री का वो पर्टिकुलर जब ट्रायंगल के बीच में लाइन मार के एरिया डिवाइड करते तो ना बार बार आएगा। इस तरीके से आप जो है चालीस मिनट के अंदर सत्रह अठारह सवाल डिसेंटली अटेम्प्ट कर पाते हो। सेवनटीन एटीन के सर आज तो आप बहुत जल्दी करे जा रहे हो, नहीं, कुछ क्वेश्चन जो है वो मैं लेके आया हूँ जो जल्दी हो जाते हैं। There are some question which will take time. ऐसा नहीं है कि आज सारे क्वेश्चन ऐसे दे देगा कि आप सब विद इन थर्टी थर्टी सेकेंड्स कर दोगे, नहीं, ये तो हंटिंग है। मैं ढूंढ रहा हूँ वो क्वेश्चंस जो आसानी से किए जा सकते हैं, राइट। कहानी बढ़े। Work rate and time assuming number. A group of n people worked on a project, they finished 35% of the project by working 7 hours day. मान लेते हैं एक बंदा एक घंटे में एक काम कर रहा है, तो n people सात घंटे में सेवन एन काम करेंगे और दस दिन तक कर रहे हैं तो इंटू टेन काम कर देंगे, और इसमें 35% ऑफ वर्क खत्म हो गया है। अब दस पीपल चले गए, यानी कि हो गए n minus ten, and the remaining people finish the rest of the work in fourteen days and they were working ten hours a day, तो इतना काम किया होगा और काम खत्म हो गया। This is sixty five percent of W. Divide करो, गेम खत्म करो। जैसे ही मैंने डिवाइड किया क्या होगा, टेन से टेन उड़ेगा, सेवन से ये टू हो जाएगा, ये फाइव सेवन जा है, फाइव थर्टीन जा है, and I get n upon two n minus twenty is equals to seven upon thirteen. ये थर्टीन एन बनेगा, ये फोर्टीन एन बनेगा, उधर जाके हो जाएगा एन और ये हो जाएगा वन फोर्टी, वो आ जाएगा इधर, तो एन आ गया वन फोर्टी, करेक्ट। देन पूछ क्या रहा है द वैल्यू ऑफ एन, ठीक है वन फोर्टी आंसर हो गया, गेम ओवर। ठीक है सर, ये कैसे इतनी जल्दी कैलकुलेशन हो रही है बेटा, टाइम प्रैक्टिस। अब देखो आपने मैंने किया क्या, समझते हैं इसको। मैंने क्या कहा, मैंने कहा एज्यूम कर लेते हैं कि जो वर्कर है, राइट, जो वर्कर है वो एक घंटे में एक काम कर रहा है, ठीक है, क्लियर। तो आपके जब एन वर्कर्स आए वो कितनी देर काम करें, सात घंटे, तो सेवन एन काम हुआ होगा, राइट। एक वर्कर एक काम करता था, करेक्ट, एक घंटे में एन वर्कर्स एन काम करेंगे एक घंटे में, सात घंटे में सेवन एन, और ये कहानी दस दिन तक चली तो इंटू टेन भी कर दिया, ये हो गया टोटल वर्क। और ये वर्क जो क्वेश्चन कह रहा है वो कह रहा है कि ये थर्टी फाइव परसेंट ऑफ वर्क है, थर्टी फाइव ही लिख देते, percent of work, percent of work कटने वाला है, राइट। थर्टी फाइव ऑफ वर्क लिख देते, आपको ऐसा लिखना है आप ऐसा लिख लो। अब क्या कह रहा है कि दस बंदे चले गए तो ये हो गया एन माइनस टेन। अब क्या बोल रहा है, कह रहा है जब दस लोग चले गए एन माइनस टेन हो गया, remaining people finish the rest of the project, rest of the project बोले तो sixty five percent of W, correct, and in fourteen days, यानी ये हो गया इंटू फोर्टीन, और working ten hours a day, ten hours a day, तो N minus ten into ten, ये एक दिन का काम इंटू फोर्टीन, फोर्टीन दिन का काम, डन। अब तो मैंने काटा है और मैं डिवाइड कर रहा था तो मैं ये अलग, अब अलग स्टेप में थोड़ी लिखूंगा डिवाइड, यहीं डिवाइड हो रहा है। अब भाई ये भी परसेंटेज ऑफ डब्ल्यू है, ये भी कट ही जाएगा ना, बाई सौ बाई सौ दोनों में आके कटेगा, डब्ल्यू से डब्ल्यू दोनों में कटेगा, सीधा यहीं काटो, क्यों टेंशन ले रहे हो। दस से दस कट गया, सेवन से टू जाओ गया, अब फाइव सेवन जाओगे और फाइव थर्टीन जाओगे। मैं डायरेक्ट दिस अपॉन दिस लिखा, एन अपॉन इसको हाथों हाथ मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, two N minus twenty equals to seven upon thirteen. अब ये मेरे दिमाग में थर्टीन एन जा रहा है और सेवन टू जा फोर्टीन एन बन रहा है, थर्टीन एन उधर जाके एन हो जा रहा है, वो मैं सिर्फ एन को देख रहा हूँ अभी, राइट। तो सेवन टू जा ये मैंने कहा फोर्टीन एन बना होगा, इसके आगे क्या हो रहा है वो मैं देखता ही नहीं, ये बना हुआ थर्टीन एन, इसके आगे कुछ होगा वो मेरे दिमाग में लास्ट में आएगा। ये थर्टीन एन इधर जाके क्या बना देगा, एन बना देगा, करेक्ट। इसके पास वाला बंदा इधर आया, अब इसके पास वाला बंदा मैंने लास्ट में देखा क्या था, वो था सेवन ट्वेंटी या वन फोर्टी, उसको मैं इधर ले आया, तो यहाँ माइनस वन फोर्टी आया होगा, जो इधर आया होगा और one forty. That's how I do calculation, focus on one kind of variable for the first time. अगर आप कनेक्ट कर पा रहे हो तो बढ़िया, otherwise you can follow normal calculation as well, but you will be fast if you understand what I am doing. मैं एक बार में एक वेरिएबल को फोकस करता हूँ। पहले मेरे दिमाग में कॉन्स्टेंट्स थे ही नहीं, मैं सिर्फ एन पे खेल रहा था। सेवन टू जा fourteen N, thirteen N, thirteen N इधर गया, फोर्टीन माइनस थर्टीन एन, खत्म, राइट। इसलिए मेरा एन भी इधर है क्योंकि फोर्टीन एन इधर बना था। अब मैंने कहा एन सेटल हो गया, अब कांस्टेंट देखते हैं, यहाँ से कांस्टेंट आ नहीं रहा, यहाँ से आ रहा है माइनस का वन फोर्टी, उधर जाके वन फोर्टी खत्म। सर एक ही लाइन तो कम लिखी आपने, फ़ायदा क्या हुआ? बेटा एक लाइन कम नहीं लिखी, एक लाइन मतलब मैंने दस वर्ड कम लिख दिए, पाँच वर्ड कम लिख दिए, बीस क्वेश्चन में मैंने सौ वर्ड कम कर दिए। अब सौ वर्ड लिख के दिखाओ और देखो कितना टाइम लगता है, कम से कम नहीं तो दो मिनट तो लग जाएंगे सौ वर्ड लिखने में आपको। और जब सौ वर्ड लिखने में दो मिनट लग रहे हैं, that means it is one question. Yes, एक लाइन मिस कर देना कोई बड़ा तोप नहीं है, पर जहां आपको मिले ही चालीस मिनट है, वहां एक एक वर्ड को बचाना is actually your aptitude, your skills. समझे बात को? Now guys, these were the nine questions which I brought for you, but my idea was not to make you, you know, go into self doubt कि यार ये इतनी फास्ट कर रहे हैं बाकी लोग भी करते होंगे। नहीं, एक तो सारी जनता ऐसे नहीं कर सकती। मैं आपको ट्रेन करके इस लेवल पे लाने की कोशिश कर रहा हूँ। डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है। आइडिया ये कि आपने सीखा है और आपने स्कोप देखा है। This is for the people who are doing good in quant.
तो गाइज अभी आपके पास और स्कोप है और बढ़ा सकते हो। This is for the people who are doing less in quant thinking ये कभी अचीव नहीं हो सकता है। हो सकता है with the practice and there are hacks and you have to learn them, you have to go through them. You need to know the tricks, you need to know the hacks, you need to know the right way. It's not maths, it's not quant, it's quantitative aptitude, right? So we know the quant part, but we need to build the aptitude part. We need to be fast and we can learn these hacks. Nothing to get demotivated. It's just the right techniques we need to know. Then we're nothing, we're doing nothing extraordinary here, right? So guys, I hope you enjoyed it. ऐसा और कुछ चाहिए होगा तो बताना। I'll bring to just open up your mind. बस देखो उसको और समझो, क्योंकि पहले 10 मिनट में रेजिस्टेंस आएगी, इतना फास्ट कैसे हो रहा है, but then you learn the other way around, the second way, how from the conventional ways I am going to the faster ways by skipping steps in the conventional ways only. ऐसा नहीं है कि मैंने कन्वेंशनल वे नहीं यूज़ करी, मैंने यूज़ कन्वेंशनल वे ही करी है, पर कभी नंबर एज्यूम कर दिया या फास्ट कैलकुलेशन करी है या स्टेप्स खा गया हूँ मैं, मन में कर दिए हैं। So I hope you guys enjoyed it. Now it is the time when we learn these things so that we can manage the time. So for the people who think managing time is impossible, this video was right for you. पसंद आया तो बताना। Till then, bye bye and take care.